तो MODI बताइए आतंकवाद कहां से आया? MODI बताइए कि नोटबंदी के बाद फरवरी 2019 में 40 जवानों की हत्या आतंकवादियों ने कैसे की? हमारा विदेश मंत्रालय और विदेश मंत्री सच बोल रहे हैं तो MODI को उठा के हथकड़ी लगा के जेल में डालो, देश से गद्दारी कर रहा है। अपना इनका है, राम मंदिर का निर्माण करने की बात करते हो, राम मंदिर में दो करोड़ की जमीन 18 करोड़ में 16 करोड़ का घोटाला हुआ और उसका चंदा जुटाने वाले चिन्मयानंद।
नमस्कार, मैं श्रवण कुमार, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ और हमारे साथ बातचीत करने के लिए खास मेहमान हैं भूपेंद्र रावत जी। आज इनसे देश के मुद्दों पर कुछ बातचीत करेंगे। आ, सर, देश में जिस तरह से आगामी लोकसभा चुनाव संपन्न हुआ, उसके बाद से प्रधानमंत्री जी, जो देश के प्रधानमंत्री जी थे, उसके बाद से दोबारा तिबारा तीसरी बार इस बार प्रधानमंत्री पद का शपथ लेते हैं। ऐसे में जिस दिन वो शपथ लेते हैं 9 जून को, उसके बाद से देश में लगातार आतंकी हमला हो रहा है, इस पर आप क्या कहेंगे?
ये रणनीति का हिस्सा है। अगर मुझसे आप पूछो और बहुत ईमानदारी के साथ जांच पड़ताल होगी तो ये बहुत बड़ी रणनीति की चाल है। मैं ये बात इसलिए कहना चाहता हूं कि जब लोकसभा चुनाव के हमारे देश को बुआट शुरू हो रही थी तो एक बात ये भी आई थी कि चीन का हस्तक्षेप रहेगा लोकसभा चुनाव में, और चीन चाह रहा था कि नरेंद्र MODI की सरकार बने। और फिर भाजपा भारत में नरेंद्र MODI ने प्रचार शुरू किया कि पाकिस्तानी चाहते हैं CONGRESS की सरकार बने। मैं पाकिस्तानी नहीं हूं, मैं घोर चाहता था कि हमारे देश में संविधान को बचाने वाले, हमारे देश में गरीबों को एक एक लाख रुपए देने वाले, हमारे देश के बेरोजगारों को नौकरी देने वाले, हमारे देश में अप्रेंटिसशिप करने के बाद डिप्लोमा धारकों को अप्रेंटिसशिप के दौरान पैसा देने वाले, किसानों को एमएसपी की गारंटी देने वाले, किसानों का कर्ज माफ करने वाले। हम चाह रहे थे एक एक भारतीय का 25 लाख रुपए तक का इलाज कराने के लिए INDIA अलायंस की सरकार बननी चाहिए। एक भी, हम पाकिस्तानी नहीं है। नरेंद्र MODI कहते हैं पाकिस्तान तो वोट की गणना होनी चाहिए। INDIA अलायंस को जो वोट पड़ा है, ये सारे के सारे भारतीय वोट पड़े हैं। अब मैं बताता हूं खेल क्या है। मैंने बहुत पहले भी कहा था।
आप, आप, आप चीन और पाकिस्तान का जो नाम लिए हैं, इस तरह से देश के लोकतंत्र की खूबसूरती पर आप लालछन उठा रहे हैं।
हाँ, मैं, मैं पहले सुनिए मैं क्यों कह रहा हूं। मैं ये बात कह रहा हूं कि बहुत मीडिया में बात आई है, खुलासा हुआ कि चीन चाहता है MODI की सरकार बने, और नरेंद्र MODI ने प्रचार किया कि पाकिस्तान चाहता है INDIA अलायंस की सरकार बने। और मैं एक,
देश की जनता जिसकी, जिसकी चाहेगी उसकी सरकार बनेगी।
एक मिनट, हाँ एक मिनट पहले सुन तो लो जो आप सवाल कर रहे थे। मैं उदाहरण दे रहा हूं भैया, पहले समझिए। हम आपके माध्यम से बेबाकी से कहना चाहते हैं कि भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल का बेटा पाकिस्तानी आतंकवादियों के फाइनेंसर सैयद अली अब्बास का साझेदार है, पार्टनर है। आप समझिए। और मैं दूसरा जिक्र करना चाहता हूं आतंकवादियों के साथ में, आपको पता है एक डीएसपी देवेंद्र सिंह थे, कहां है?
डीएसपी डीएसपी देवेंद्र सिंह की जमानत होती है, वही डीएसपी देवेंद्र सिंह जिसने संसद भवन पर हमला करवाया। कहाँ है वो डीएसपी देवेंद्र सिंह? और संसद भवन पर भी हमला तब होता है जब भाजपा की सरकार होती है। हमारे देश की जेल में बंद आतंकवादियों को कंधार तब पहुँचाया जाता है जब भारत में भाजपा की सरकार होती है। हमारे देश के अंदर जम्मू कश्मीर कश्मीर में ब्राह्मणों पर हमला तब कराया जाता है 2090 में जब हमारे देश में भाजपा गठबंधन की सरकार होती है। हमारे देश में आपको मक्खन लाल बिंद्रू जो दवा विक्रेता है कश्मीर में, वो 1990 से लेकर के तब मारा जाता है जब नरेंद्र MODI की सरकार होती है केंद्र में। जो मक्खन लाल बिंद्रू कभी नहीं मारा गया दवा विक्रेता। मैं ये बात इसलिए कहना चाहता हूँ कि जब 2016 में नरेंद्र MODI ने नोटबंदी की थी, हमारे देश के सैकड़ों लोगों की बैंक कतार में जान चली गई, MODI ने कहा था आतंकवाद खत्म हो गया। तो MODI बताइए आतंकवाद कहाँ से आया? MODI बताइए कि नोटबंदी के बाद फरवरी 2019 में 40 जवानों की हत्या आतंकवादियों ने कैसे की? नरेंद्र MODI ने कहा था 2019 में, अगस्त 2019 में जब ये तीन सौ सत्तर धारा हटाई तो कहा सब खत्म हो गया। तो MODI बताए नोटबंदी के बाद आतंकवाद क्यों? MODI बताए धारा 370 हटाने के बाद आतंकवाद क्यों? और MODI बताए कि कैसे कहा भारत के लोग चाह रहे हो कि हमारे देश का संविधान बचना चाहिए, गरीबों को आ, पैसा मिलना चाहिए और हमारे देश किसानों को न्याय मिलना चाहिए, बेरोजगारों को नौकरी मिलनी चाहिए, बीमारों को इलाज होना चाहिए। और MODI ने उसको पाकिस्तान से जोड़ा। मैं इसलिए कहना चाहता हूं, चीन के साथ यारी का मामला आज 15 जून है, आज शहादत का दिन है गलवान घाटी के जवानों का। 20 जवानों की हत्या हुई थी, छिहत्तर अधमरे हुए थे। MODI ने कहा कोई नहीं घुसा।
चीन थर थर कांपता है, आप इस बात को कह ही नहीं रहे हैं।
देखिए भैया सुनो सुनो सरपंच, सुनो सुनो, ये गोले सुनो, अरे थोड़ा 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 सुनिए।
विश्व में पूरा डंका बजता है MODI जी का।
जब हमारे जवानों की हत्या करवाई थी तब हमारा पैंसठ अरब अमेरिकी डॉलर का आयात होता था। आज पता कितना होता है? साल भर में 118 अरब अमेरिकी डॉलर का आयात होता है। यह है चीन के साथ यारी और देश के साथ गद्दारी। जवानों की शहादत के बाद बोलता है MODI कोई नहीं घुसा, तो फिर कोर्ट मार्शल करो उन जवानों का जिनकी शहादत हुई, जो अधमरे थे उनका कोर्ट मार्शल करो। हमारे देश के सेना के कमांडर 21 बार गिड़गिड़ा चुके हैं, चीन के सेना के सामने कह रहे साहब चले जाओ। हमारे देश का विदेश मंत्रालय एस जयशंकर गिड़गिड़ा रहे, 13 बार गिड़गिड़ा चुके हैं, बोला वो जमीन छोड़ दो। हम ये कहना चाहते हैं पूरी सेना कह रही है चीन का कब्जा है, विदेश मंत्री विदेश मंत्रालय कह रहा है कब्जा है, प्रधानमंत्री कह रहा है कब्जा नहीं है, प्रधानमंत्री का एक गुर्गा है।
वहाँ पर बैठा हुआ क्या लद्दाख में राज, उपराज्यपाल बीडी शर्मा ब्रिगेडियर, शर्म आती है, सेना का पूर्व सैनिक है, वो कहता है एक इंच पर कब्जा नहीं है। हमारे देश का उत्तरी कमांड का उपेंद्र द्विवेदी लेफ्टिनेंट जनरल कहता है एक इंच पर कब्जा नहीं है। तो मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ कि अगर हमारे देश में चीन का कब्जा नहीं है तो 21 दौर के बाद जिन कमांडरों ने की है उन्हें कोर्ट मार्शल करके जेल में डालो।
ऐसे में MODI जी देश में भव्य राम मंदिर बना दीजिए, आप इस पर बोलिए कुछ।
ए, पहले थोड़ा, अरे थोड़ा थोड़ा, ए, थोड़ा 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 सुनो। और अगर वो सच बोल रहे तो उत्तरी रेंज कमांड, जो रेंज का कमांड है लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी, उसे कोर्ट मार्शल करके जेल में डालो। अगर हमारे सेना को, हमारा विदेश मंत्रालय और विदेश मंत्री सच बोल रहे हैं तो MODI को उठा के हथकड़ी लगा के जेल में डालो, देश से गद्दारी कर रहा है। मैं ये बात इसलिए कहना चाहता हूँ, आपके दर्शकों को ये बात खूब जानकारी होनी चाहिए। और मैं भूपेंद्र रावत झूठे आरोप लगा रहा हूँ तो MODI सरकार मुझे जेल में डाले। हम ये दावे के साथ में कह रहे हैं, हमारे देश के शहीदों की शहादत का अपमान करके झूठ बोला MODI कि कोई नहीं घुसा है। छिहत्तर अधमरे, उनमें से भी एक और शहादत हुई। ये किस सौ की शहादत हो गई? क्योंकि जो तन लागे सो तन जाने। अब वो कह देते हैं कि मेरा वंश वृद्धि नहीं हुआ, तब वंश वृद्धि करने के रहे, करने के लिए तो पत्नी के साथ रहना पड़ता है। अपना तुम पत्नी त्याग दोगे और दूसरा अपनी पत्नी का सम्मान करके वंश वृद्धि करेगा तो आप परिवार बात चिल्लाओगे। अब किसने आप, आप समझ रहे हैं? और जब आपकी सरकार हो तो तब आप जब चाहो आतंकवाद चिल्लाएँगे, और जब आपका मन हो तो पाकिस्तान चुपके से बिरयानी खाने चले जाएँगे। पाकिस्तानी सैयद अली अब्बास का साझेदार आप सलाहकार के बेटे को बनाएँगे। खैर
MODI जी के आने से ना क्राइम खत्म हो गया है, भ्रष्टाचार खत्म हो गया है।
कौन सा, कौन सा क्राइम? अच्छा एक मिनट सुनो सुनो,
MODI जी कहते हैं एक सर के बदले दस सर लाया जाएगा।
देखिए मैं आपको बताता हूं, मुझे नहीं पता कौन से दस सर की बात MODI कर, MODI क्या बात करते हैं? अरे MODI खुद जो बोलते हैं, जो बेचारा मकर संक्रांति को मकर संक्रमण पढ़ता हो, अब आप समझ लो, जो जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी का नाम ना पढ़ सकता हो, ऐसा अनपढ़ व्यक्ति मैंने धरती पर किसी और देश में नहीं देखा है। अरे कम से कम पढ़ तो, लिखा हुआ पढ़ना तो चाहिए, टेलीप्रॉम्प्टर पर जो पढ़ ना सकता हो। और फिर आप बात कर रहे हैं कि MODI के आने से क्राइम, क्राइम खत्म हो गया। प्रज्वल रेवन्ना, इनका हसन से, कर्नाटक से लोकसभा का चुनाव हार गया। दो हजार नौ सौ छिहत्तर महिला, बच्ची, बेटी, बुढ़ियों का बलात्कार करके और उनका वीडियो बनाया। एक और है इनका बृजभूषण शरण सिंह, पहलवान बेटियों का यौन शोषण करके अभी उसके बेटे को संसद बनाया गया। आप कह रहे हैं उससे पहले एक उन्नाव में विधायक था, उसने अपनी चचेरी बहन का अपहरण किया और अपहरण करके बलात्कार किया। बड़ी मुश्किल से अगर सुप्रीम कोर्ट हस्तक्षेप नहीं करता तो वो उसको भी सजा नहीं होनी थी। एक लंबी फहरिस्त है। एक अपना इनका है राम मंदिर का निर्माण करने की बात करते हो, राम मंदिर में दो करोड़ की जमीन अट्ठारह करोड़ में सोलह करोड़ का घोटाला हुआ और उसका चंदा जुटाने वाले चिन्मयानंद की मैं जिक्र करूं, वो अपने कॉलेज की लड़कियों से वहाँ पढ़ने वाली लड़कियों से नग्न होकर, नंगा होकर के तेल मालिश कराता था, जेल भी जाना पड़ा, वहाँ से भी छुट्टा बाहर आ गया। मैं आपके, अगर मैं बड़ी सूची गिनती कराऊं, देखिए, MODI जी ने एक बात ज़िक्र की थी कि भाई मैं, अगर मेरे बापू नहीं होते तो मैं गुमनाम मर जाता, उसका नाम आसाराम है। और आसाराम पेशेवर बलात्कारी था। ये आसाराम की गिरफ्तारी की बात कोर्ट में गवाही के दौरान उसके खनसामा ने कहा है। और आप समझो कि जिसका गुरु बलात्कारी हो, और वो भी कौन थे? अपने ही अनुयायियों की बेटियों के साथ। तो फिर MODI जी का क्या कहना? इसलिए जो MODI कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ, MODI तो ये भी कह सकते हैं कि मैं मैं भूपेंद्र रावत समर्थक हूँ देश के संविधान का तो वो कह देंगे कि मैं पाकिस्तान का समर्थक हूँ।
शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।
तो आप लोगों ने देखा किस तरह से भूपेंद्र रावत जी प्रधानमंत्री जी के अच्छे अच्छे कार्य गिनवाए
बहुत गिना सकता हूँ मैं। बिल्कुल।
और और कह रहे हैं कि और भी गिनवा सकते हैं।
नहीं, एक मिनट, एक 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 मिनट एक मिनट एक एक मिनट।
तो इस देश में ऐसे ऐसे भी लोग हैं जो प्रधानमंत्री पद जी के गुणगान गाते हैं।
नहीं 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 नो नो नो, पहले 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 थोड़ा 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 सुनो। मैं एक और गिनती कराता हूँ, देखिए, हमारे देश में मेरे जैसे लोग जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगाई, मैं उनको बधाई देना चाहता हूँ।
आप वैक्सीन नहीं लगवाए
नहीं लगाया मैंने, सुन तो लो पहले पूरी बात को। अरे नहीं लगाए, MODI भी जानते हैं। लेकिन मैं दूसरी बात करना चाहता हूँ, हमारे देश में जिस दिन वैक्सीन के एक करोड़ दस लाख के ऑर्डर दिए गए थे, उसके बाद पंद्रह मार्च दो सोमवार का दिन था 2021 को जर्मनी, फ्रांस, इटली, डेनमार्क सहित पाँच देश प्रतिबंधित कर चुके थे। तो MODI बोले हमारे देश का वैक्सीन है, वो वैक्सीन एस्ट्राजेनेका का था। एस्ट्राजेनेका ने स्वीकार कर लिया कि हमारी वैक्सीन से डोज लेते ही इंसान मरता है, थक्का जमता है, प्लेटलेट कम होती है। और आपको बताता हूं उसके जो और जो अलग-अलग तंत्र हैं वो काम करने बंद कर देते हैं। और मैं आपको बताता हूं अभी एमपी एमएलए कोर्ट में यह मुकदमा दर्ज है। कहाँ?
शुक्रिया सर, इसके बाद और भी बात बत...
नहीं, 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 अरे एक मिनट सुनो, बहुत महत्वपूर्ण। और मैं आपको बताना चाहता हूं, जब पूरे उन लीडिंग देशों ने घटिया वैक्सीन पर प्रतिबंध क्यों लगाया था? क्योंकि उनके देश में लोग मर रहे थे, थक्का जम रहा था, प्लेटलेट कम हो रही थी। तो क्या हमारे देश का नरेंद्र MODI को, जब भूपेंद्र रावत को जानकारी है तो MODI को नहीं थी? MODI को जानकारी थी। MODI ने जानबूझ करके हमारे देश के 102 करोड़ लोगों की देह में घटिया वैक्सीन लगाई, जिससे 34 करोड़ लोग अस्वस्थ हैं। नरेंद्र MODI इसके लिए साढ़े बावन करोड़ की दलाली लिया। और मैं आपको बताता हूं, रेमडेसिविर इंजेक्शन, ए, सुनो सुनो, एक मिनट रुको भैया रुको।
सुनिए सुनिए सुनिए, एक एक में एक में एक।
रेमडेसिविर इंजेक्शन जो कोरोना के समय देश में जिनके देह पे लगा उनकी जान गई, MODI ने उससे भी दलाली खाई।
MODI जी हमारा चैनल JANHit AWAZ देखते हैं, आपके घर आ जाएँगे चाय पीने के लिए।
कोई रे भाई, कोई सुनो सुनो, MODI, MODI सुनो सुनो, नहीं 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 नहीं, लेकिन मैं चाय पिलाने वाला नहीं हूं MODI को।
तो आप लोगों ने जिस तरह से भूपेंद्र रावत जी को सुना,
मैं आप फिर आपको बताऊं, कठपुतली कॉलोनी का लड़ाई लड़ रहे थे हम, प्रधानमंत्री MODI से मुलाकात करनी थी, मैंने कहा प्रधानमंत्री MODI ये इस लायक नहीं है कि मैं प्रधानमंत्री मानूं। मैं तो सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा 2014 में कि भाई MODI मेरा प्रधानमंत्री नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट स्वीकार नहीं कर सकता, तो इसलिए मजबूर मैं उस देश में रहता हूँ।
तो इस तरह से भूपेंद्र रावत जी MODI जी के अच्छे अच्छे कार्यों का गुणगान किया किस तरह से आप देख सकते हैं।
एक मिनट, इसके एक नहीं, नो नो, एक बात, एक, एक मिनट रुको रुको, नहीं सरवण, सरवण,
और और भी इसको रख के रखिएगा, फिर एक बार आपसे मिलेंगे हम और गुणगान करेंगे।
मैं बस मैं एक एक बात नहीं, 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 एक बात कह सकता हूँ, हमारे देश के भूगोल पर, भूगोल के भौतिक तौर पर प्रधानमंत्री MODI हैं, लेकिन हमारे देश के जनमानस के मन में जगह नहीं बना पाई, ये मैं कहता हूँ।
तो इस पूरे बातचीत पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप भी MODI जी के अच्छे कार्य को जरूर गिनवाएं। शुक्रिया।